ओके, सो हम बेसिक्स अभी फिर से एक्चुअली यहाँ तक हमने लिया था एक्चुअली। अभी देखिए आगे ये चार्ट देखिए। ओके, इस चार्ट में आपको एक्चुअली कंपैरिजन दिया हुआ है कि समझो एक चीज़ में डिफरेंस हो गया, कुछ एक्चुअली चेंजेस हो गया, तो उसका इफेक्ट किस किस चीज़ पे एक्चुअली पड़ेगा, यहाँ पर एक्चुअली ये चार्ट में बताया हुआ है। तो ये चार्ट आपको प्रॉपर एक्चुअली प्रिपेयर करने का, प्रिपेयर करने का मतलब क्या करने का, आपको कोई भी एक प्रॉब्लम लेने का और उसमें से एक एक चीज़ आपको चेंज करके उसका एक फिर से कैलकुलेशन करके देखने का है। ओके, तो देखिए, देखो समझो आपका कभी सेल्स का कभी वॉल्यूम कभी बढ़ गया ना, मतलब यूनिट्स में कभी चेंज हो गया ना, इंक्रीज हो गया, तो आपका जो कंट्रीब्यूशन है ना वो बढ़ जाएगा, रुपीज़ में बढ़ जाएगा, लेकिन पर यूनिट में चेंज नहीं होगा क्योंकि खाली वॉल्यूम बढ़ा है, पर यूनिट का कॉस्ट नहीं बढ़ा है सेल्स का और वेरिएबल कॉस्ट का। तो इसकी वजह से खाली कंट्रीब्यूशन रुपीज़ में बढ़ जाएगा, लेकिन उसका पर यूनिट में जो कॉस्ट रहेगा वो सेम सेम ही रहेगा कंट्रीब्यूशन, उसमें चेंजेस नहीं होगा। उसके बाद में पीवी रेशो में भी चेंज नहीं होगा। आप कैलकुलेट करके देखोगे तो ही आपको एक्चुअली ये जो मैं बोल रहा हूँ ना, उसका एक्चुअली आपको फाइनल कंक्लूजन कब होगा कि आप एक प्रॉब्लम ले लोगे और उसमें से आप फिर से ये सभी चीज़ें जो है ना, यहाँ पर पूरा जो चार्ट दिया हुआ वो पूरा चार्ट एक्चुअली वेरीफाई करके देखो। ओके, पूरा वेरीफाई करके देखो तो आपको पता चलेगा कि एक चीज़ का इम्पैक्ट दूसरे चीज़ पे क्या पड़ेगा। ओके, मतलब सेल्स वॉल्यूम चेंज हो गया तो क्या क्या चेंज होगा। तो देखिए सेल्स वॉल्यूम मैं खाली इंक्रीज का बताता हूँ, डिक्रीज का उसके अपोजिट रहेगा। ओके, यूनिट्स में कभी सेल्स वॉल्यूम कभी चेंज हो गया तो कंट्रीब्यूशन टोटल में रुपीज में ऐड इंक्रीज हो जाएगा, लेकिन पर यूनिट में सेम रहेगा। पीवी रेशियो में कुछ भी चेंज नहीं होगा, ब्रेक इवन पॉइंट में भी कुछ भी चेंज नहीं होगा, लेकिन मार्जिन ऑफ सेफ्टी आपका बढ़, आपका बढ़ेगा क्योंकि टोटल सेल्स आपका बढ़ने वाला है, तो इसकी वजह से मार्जिन ऑफ सेफ्टी भी आपका बढ़ने वाला है। ओके, नेक्स्ट समझो सेलिंग प्राइस पर यूनिट में कभी चेंज हो गया, सेलिंग प्राइस कभी पर यूनिट में कभी चेंज हो गया तो आपका कंट्रीब्यूशन भी इंक्रीज होने वाला है, टोटल में भी इंक्रीज होगा, पर यूनिट में भी इंक्रीज होगा। और देखो कभी पर यूनिट कभी कंट्रीब्यूशन में कभी चेंजेस होने वाला है ना, तो सभी चीज पे आपका चेंज होने वाला है। देखो कंट्रीब्यूशन कभी इंक्रीज होने वाला है, पर यूनिट में भी इंक्रीज होने वाला है, तो पीवी रेशियो भी आपका इंक्रीज होगा, ब्रेक इवन पॉइंट आपका डिक्रीज होगा क्योंकि सेल प्राइस इंक्रीज हो रहा है तो आपका जो नो प्रॉफिट नो लॉस वाला जो पॉइंट है ना वो डिक्रीज हो जाएगा। आपके सेल्स यूनिट्स जो है वो ब्रेक इवन पॉइंट वाले जो सेल्स यूनिट है वो डिक्रीज हो जाएंगे, टोटल सेल्स आपका ब्रेक इवन सेल्स वाला जो सेल्स है वो डिक्रीज हो जाएगा। ओके, क्योंकि आप कप यूनिट भी सेल करोगे तो भी आपका फिक्स कॉस्ट ज़्यादा जल्दी रिकवर हो जाएगा। ओके, तो इसकी वजह से ब्रेक इवन पॉइंट आपका डिक्रीज हो जाएगा, लेकिन मार्जिन ऑफ सेफ्टी आपका इंक्रीज हो जाएगा क्योंकि टोटल सेल्स बढ़ने वाले हैं, पर यूनिट सेलिंग प्राइस बढ़ने की वजह से हमारे टोटल सेल्स बढ़ने वाले हैं और ब्रेक इवन सेल्स हमारे डिक्रीज हो रहे हैं। ओके, तो इसकी वजह से हमारा मार्जिन ऑफ सेफ्टी हमारा क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। तो क्योंकि मार्जिन ऑफ सेफ्टी का फॉर्मूला क्या है, sales total sales minus break even sale. Total sales बढ़ने वाले, ब्रेक इवन सेल्स कम होने वाले, तो ऑब्वियसली हमारा मार्जिन ऑफ सेफ्टी क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। ओके, तो ये एक एक चीज़ का इंपैक्ट दूसरे चीज़ पे क्या होता है वो आपको एक्चुअली मालूम रहना चाहिए। ओके, देखिए नेक्स्ट एक और एक चीज़ दिया हुआ है, increasing variable cost per unit. समझो वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट कभी बढ़ गया, आपका कभी कॉस्ट बढ़ गया तो आपका कंट्रीब्यूशन कम हो जाएगा, क्योंकि कंट्रीब्यूशन का फॉर्मूला क्या है, सेल्स माइनस वेरिएबल कॉस्ट। आपका sales hundred rupees per unit था पहले, वो हंड्रेड रुपीज ही है, और पहले variable cost sixty rupees per unit था, वो अभी सेवेंटी रुपीज हो गया, तो ऑब्वियसली आपका जो कंट्रीब्यूशन पहले फोर्टी रुपीज था अभी थर्टी रुपीज हो जाएगा। ओके, तो ये एक्चुअली हमारा कंट्रीब्यूशन हमारा डिक्रीज हो जाएगा, पर यूनिट में भी डिक्रीज हो जाएगा, टोटल में भी डिक्रीज होगा, पर यूनिट में भी डिक्रीज होगा। ओके, और पीवी रेशियो इसकी वजह से डिक्रीज हो जाएगा, क्योंकि कंट्रीब्यूशन हमारा डिक्रीज हो रहा है तो इसकी वजह से हमारा पीवी रेशियो भी डिक्रीज हो जाएगा। पीवी रेशियो डिक्रीज होने के वजह से हमारा जो ब्रेक इवन सेल्स है वो इंक्रीज हो जाएगा, मतलब आपका नो प्रॉफिट नो लॉस वाला जो पॉइंट है वो हमारा इंक्रीज हो जाएगा। हमें ज़्यादा सेल करना पड़ेगा फिक्स कॉस्ट रिकवर करने के लिए। ओके, हमें ज़्यादा सेल करना पड़ेगा फिक्स कॉस्ट रिकवर करने के लिए। ओके, और फाइनली हमारा margin of cost, margin of safety क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा, क्योंकि हमारे जो सेल्स है वो सेम रहने वाले, सेल्स में कोई चेंजेस होने वाला, होने वाला नहीं है, क्योंकि sale, selling price per unit वो सेम है। ओके, हर एक पॉइंट एक्चुअली अलग अलग कंसिडर करो आप, नहीं तो आ, मतलब जब मैं वेरिएबल कॉस्ट इंक्रीज बोल रहा हूँ तो बाकी के सभी चीज़ें सेम है, मतलब सेल्स का अमाउंट भी सेम है, पर यूनिट का प्राइस भी सेम है, फिक्स कॉस्ट सेम है, लेकिन खाली एक ही पॉइंट को चेंज हो रहा है तो क्या इफेक्ट होगा। अभी दो तीन पॉइंट का भी चेंज हो जाएगा तो ये इंक्रीज डिक्रीज का फॉर्मूला वहां पर अप्लाई नहीं होगा, मतलब वहां पर इंक्रीज के जगह डिक्रीज भी हो सकता है, डिक्रीज के बजा, बजाय एक्चुअली इंक्रीज भी हो सकता है, क्योंकि अलग दूसरे भी पॉइंट हमारे इंक्रीज डिक्रीज हुए तो। ओके, लेकिन जब खाली वेरिएबल कॉस्ट हमारे चेंज हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है, तो हमारा कंट्रीब्यूशन क्या होगा, टोटल कंट्रीब्यूशन हमारे डिक्रीज होगा, पर यूनिट वाला कंट्रीब्यूशन भी डिक्रीज होगा, पीवी रेशियो भी हमारे डिक्रीज होगा, ब्रेक इवन पॉइंट हमारे इंक्रीज हो जाएगा और मार्जिन ऑफ सेफ्टी हमारे डिक्रीज हो जाएगा। ओके, और फाइनली देखिए कभी फिक्स कॉस्ट कभी इंक्रीज हुआ तो हमारे कंट्रीब्यूशन पे कोई इफेक्ट नहीं होगा, क्योंकि कंट्रीब्यूशन का फॉर्मूला क्या है, सेल्स माइनस वेरिएबल कॉस्ट, उस पर फिक्स कॉस्ट का कोई इफेक्ट नहीं हो रहा है, तो इसकी वजह से कंट्रीब्यूशन रुपीज में भी नहीं चेंज होगा और यूनिट में भी चेंज नहीं होगा। पीवी रेशियो भी चेंज नहीं होगा, क्योंकि पीवी रेशियो का फॉर्मूला क्या है, कंट्रीब्यूशन डिवाइड बाय सेल्स। अभी कंट्रीब्यूशन तो सेम है, उसमें चेंज नहीं हो रहा है, सेल्स भी चेंज नहीं हो रहे, तो इसकी वजह से पीवी रेशियो में भी कोई भी चेंज नहीं होगा। लेकिन ब्रेक इवन पॉइंट हमारा चेंज हो जाएगा, क्योंकि ब्रेक इवन पॉइंट का फॉर्मूला क्या है, fix cost divide by PV ratio. Directly fix cost का इफेक्ट हो रहा है ब्रेक इवन पॉइंट पे। ओके, तो इसकी वजह से हमारा ब्रेक इवन पॉइंट क्या हो जाएगा, कभी फिक्स कॉस्ट इंक्रीज हो गया तो ब्रेक इवन पॉइंट भी हमारे इंक्रीज हो जाएगा। ओके, और फाइनली मार्जिन ऑफ सेफ्टी हमारे डिक्रीज हो जाएगा, क्योंकि हमारा ब्रेक इवन पॉइंट हमारा इंक्रीज हो रखा है, इंक्रीज हो रहा है और टोटल सेल्स हमारा सेम है। ओके, तो इसकी वजह से ब्रेक इवन पॉइंट इंक्रीज होने की वजह से हमारा मार्जिन ऑफ सेफ्टी क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा, हो जाएगा, क्योंकि मार्जिन ऑफ सेफ्टी का फॉर्मूला क्या है, sales minus break even sale. हमारा ब्रेक इवन सेल इंक्रीज हो रहा है, सेल्स उतना ही रह रहा है, तो इसकी वजह से हमारा जो मार्जिन ऑफ सेफ्टी क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा। तो एक इफेक्ट का एक पॉइंट का दूसरे पॉइंट पे क्या इफेक्ट हो रहा है। ये एक्चुअली पूरा चार्ट है, ये पूरा चार्ट आपको वेरीफाई करके देखने का, एक प्रॉब्लम लेने का, मैं आपको नेक्स्ट प्रॉब्लम दिखाऊंगा कि उसमें एक पॉइंट चेंज होने की वजह से हमें दूसरे कैसे निकालते हैं वो हम आपको दिखाऊंगा। तो उसके हिसाब से आप कोई भी एक प्रॉब्लम ले लोगे और एक ये पूरा चार्ट आप वेरीफाई करके देख लोगे ना, तो आपको marginal costing के बेसिक पूरा समझ के आ जाएगा। ओके, तो ये चार्ट एक्चुअली इंपॉर्टेंट है, आप ये चार्ट का यूज़ करके आप फाइंड आउट कर सकते हैं। बाकी के एक्चुअली सभी आ, मतलब सभी आप फाइंड आउट करके देखो क्या क्या चेंजेस होता है, एक चेंज हो गया तो दूसरे चीज़ पे क्या इफेक्ट हो जाएगा, वो एक्चुअली फाइंड आउट करके देखो। अभी मैं आपको नेक्स्ट रिलेशनशिप दिखाने वाला हूँ कि एक चीज़ का इफेक्ट दूसरे चीज़ पे क्या है, मतलब क्या रिलेशन है एक, एक मतलब यहाँ पर देखिए सेल्स, सेल्स जब हंड्रेड परसेंट है तो ये दो चीज़ का एक्चुअली टोटल होता है। कंट्रीब्यूशन परसेंटेज, कंट्रीब्यूशन परसेंटेज मतलब क्या है, contribution to sales ratio, contribution percentage मतलब कंट्रीब्यूशन टू सेल्स रेशियो मतलब पीवी रेशियो, और वेरिएबल कॉस्ट परसेंटेज मतलब variable cost to sales ratio. Okay, sales जब हंड्रेड परसेंट रहेगा तो वेरिएबल कॉस्ट एंड कंट्रीब्यूशन इसका एक्चुअली कॉम्बिनेशन रहेगा, मतलब वेरिएबल कॉस्ट कभी एटी परसेंट रहेंगे तो कंट्रीब्यूशन हमारा ट्वेंटी परसेंट रहेगा, इज इक्वल टू हंड्रेड परसेंट रहेगा, मतलब सेल्स हंड्रेड परसेंट रहेंगे। ओके, तो सेल्स हंड्रेड परसेंट है, वेरिएबल कॉस्ट आपको दे दिया कभी थर्टी परसेंट है तो कंट्रीब्यूशन कितना रहेगा सेवेंटी परसेंट। तो आपको एक चीज दे दिया कितने परसेंट है तो दूसरा चीज आप परसेंट वाला इजीली निकाल सकते हो, क्योंकि सेल्स हर टाइम हंड्रेड परसेंट हम कंसिडर करेंगे। ओके, तो देखिए कंट्रीब्यूशन आपको दिया ट्वेंटी परसेंट तो वेरिएबल कॉस्ट कितना रहेगा एटी परसेंट। ओके, तो ये ये देखिए, ये चार्ट देखिए, सेल्स हंड्रेड परसेंट है, वेरिएबल कॉस्ट और plus PV ratio, PV ratio मतलब कंट्रीब्यूशन टू सेल्स रेशियो। देखो सेल्स हमारे हर टाइम हंड्रेड परसेंट रहेंगे, जब वेरिएबल कॉस्ट सेवेंटी फाइव परसेंट रहेगा तो पीवी रेशियो कितना रहेगा ट्वेंटी फाइव परसेंट। कैसे निकाला है, hundred percent minus seventy five percent is equal to twenty five percent. Okay, same situation समझो कभी हमारा पीवी रेशियो आपको दे दिया थर्टी परसेंट तो वेरिएबल कॉस्ट कितना रहेगा सेवेंटी परसेंट। कैसे निकाला, hundred percent minus thirty percent, okay seventy percent निकल के आ जाएगा। नेक्स्ट हमको समझो आपको बताया कि फोर्टी परसेंट वेरिएबल कॉस्ट है तो सिक्सटी परसेंट क्या रहेगा, पीवी रेशियो रहेगा। मतलब इन दोनों का टोटल है वो हंड्रेड परसेंट होना चाहिए, इन दोनों का टोटल हमारा हंड्रेड परसेंट रहना चाहिए। देखिए कभी वेरिएबल कॉस्ट सिक्सटी फाइव परसेंट है तो पीवी रेशियो कितना रहेगा थर्टी फाइव परसेंट रहेगा। तो ये कंपैरिजन आप देख लो, एक्चुअली सेल्स हमारे हंड्रेड परसेंट रहेंगे हर टाइम और वेरिएबल कॉस्ट का जो आप, आपको seventy five seventy eight percent दे दिया तो पीवी रेशियो हमारा कितना रहेगा ट्वेंटी एट परसेंट रहेगा, ट्वेंटी टू परसेंट रहेगा। तो इसी तरह से आप आपको कोई भी एक परसेंटेज दे दिया तो आपको पता चलेगा कि दूसरे परसेंटेज क्या रहेंगे। ये एक्चुअली कंपैरिजन है, आपको इस टाइप के प्रॉब्लम्स भी आ सकते हैं, एक्चुअली मिसिंग फिगर रहेंगे तो आप इस, इस कॉम्बिनेशन से, इस कंपैरिजन से आप निकाल सकते हो, दूसरी चीज आप निकाल सकते हो। और दूसरा एक और एक कंपैरिजन है यहाँ पर देखिए, break even sales and margin of safety. Okay, जब ब्रेक इवन सेल्स आपके कभी सिक्सटी परसेंट रहेंगे तो मार्जिन ऑफ सेफ्टी परसेंट में आपके फोर्टी परसेंट रहेंगे। परसेंट में मतलब ये ब्रेक इवन सेल्स है ना वो परसेंट में दिया हुआ है मतलब क्या है, सेल्स के कितने परसेंट है। समझो सेल्स हमारे वन लाख रुपीस के हैं, समझो सेल्स हमारे वन लाख रुपीस के हैं, ओके, यहाँ पर देखिए सेल्स समझो हमारे वन लाख रुपीस के हैं, ओके, और ब्रेक इवन सेल्स आपको दिया हुआ है सिक्सटी थाउजेंड। सिक्सटी थाउजेंड मतलब वन लाख के कितने परसेंट है, तो ब्रेक इवन सेल्स हमारे सिक्सटी परसेंट रहेंगे वहां पर। ओके, ब्रेक इवन सेल्स हमारे सिक्सटी परसेंट रहेंगे, तो इस टाइम पे हमारे मार्जिन ऑफ सेफ्टी कितने निकल के आ जाएंगे, फोर्टी थाउजेंड, क्योंकि मार्जिन ऑफ सेफ्टी का फॉर्मूला क्या है, sales minus break even sales, sales one lakh minus sixty thousand, break even sales is equal to margin of safety हमारे कितना आ जाएगा, फोर्टी थाउजेंड रुपीज आ जाएगा, मतलब वो कितना रहेगा, forty percent of total sales रहेगा। ओके, तो इस तरह से हमारा फॉर्मूला देखो सिक्सटी प्लस फोर्टी, तो हमारा फॉर्मूला क्या है यहाँ पर आ रहा है sixty percent plus forty percent is equal to hundred percent. ये सेल्स हमारे कितने परसेंट रहेंगे, हंड्रेड परसेंट रहेंगे हर टाइम। ओके, तो break even sales and margin of safety का भी एक रिलेशन है, कभी ब्रेक इवन सेल्स कभी सिक्सटी परसेंट रहेंगे तो मार्जिन ऑफ सेफ्टी हमारे कितने परसेंट रहेंगे, फोर्टी परसेंट रहेंगे। ओके, तो इस तरह से हमारा एक्चुअली ये, ये देखिए यहाँ पर मैंने दिखाया हुआ है, ये मार्जिन ब्रेक इवन सेल्स का भी सेवेंटी फाइव परसेंट है तो मा-, मार्जिन ऑफ सेफ्टी कितना रहेगा, ट्वेंटी फाइव परसेंट रहेगा। ओके, ब्रेक इवन सेल्स जब फोर्टी परसेंट है तो मार्जिन ऑफ सेफ्टी कितना रहेगा, सिक्सटी परसेंट रहेगा। ओके, मार्जिन ऑफ सेफ्टी कभी आपको दे दिया ट्वेंटी परसेंट है तो ब्रेक इवन सेल्स कितने रहेंगे, एटी परसेंट रहेंगे, क्योंकि हर टाइम हमारे सेल्स हमें हंड्रेड परसेंट हमें कंसिडर करने के। ओके, ये परसेंट मतलब क्या दिया हुआ है, परसेंट मतलब सेल्स से परसेंटेज दिया हुआ है, मतलब हंड्रेड कभी वन लाख रुपीज कभी सेल्स रहेंगे और ब्रेक इवन सेल्स आपको पता है एटी परसेंट मतलब एटी थाउजेंड रुपीज के ब्रेक इवन सेल्स रहेंगे। ओके, तो मार्जिन ऑफ सेफ्टी कितने रहेंगे, ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज के रहेंगे। ट्वेंटी थाउजेंड मतलब कितने रहेंगे, सेल्स के ट्वेंटी परसेंट रहेंगे, ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज। ओके, तो ये एक्चुअली एक रिलेशन है। ये दो रिलेशन आपको कभी प्रॉपर कभी पता है तो आप, अ, प्रॉपर एक्चुअली फाइंड आउट कर सकते हैं। एक्चुअली, अ, कुछ प्रॉब्लम्स रहते हैं कि मिसिंग रहता है कि उसमें, अ, ब्रेक इवन पॉइंट दिया रहता है, परसेंट में दिया रहता है, तो हमें मार्जिन ऑफ सेफ्टी हम परसेंट में निकाल सकते हैं। तो हम margin of safety total sales मालूम रहेगा तो हम डायरेक्टली हम मार्जिन ऑफ सेफ्टी निकाल सकते हैं परसेंट का यूज करके। एक्चुअली समझो सेल्स है वन लाख रुपीज़ के और मार्जिन ऑफ सेफ्टी दिया हुआ है ट्वेंटी फाइव परसेंट, मतलब मार्जिन ऑफ सेफ्टी कितने रहेंगे, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ के मार्जिन ऑफ सेफ्टी रहेंगे। तो उस टाइम पे ब्रेक इवन सेल्स हमारे कितने रहेंगे, सेवेंटी फाइव परसेंट के रहेंगे, सेवेंटी फाइव परसेंट मतलब कितने रहेंगे, सेवेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ के रहेंगे। ओके, तो अभी ये रिलेशनशिप जो दिया हुआ है उसके बेस पे हम प्रॉब्लम देखेंगे तो हम एक्चुअली हमारा जो बेसिक कंसेप्ट था वो अभी हमारा पूरा क्लियर हो गया है। तो अभी प्रॉब्लम्स हम देखेंगे, दो तीन तो प्रॉब्लम हम देखेंगे तो हमारा कंसेप्ट और क्लियर हो जाएंगे कि कैसे सॉल्व करते हैं प्रॉब्लम। ओके, तो देखिए स्टार्ट करते हैं हम, प्रॉब्लम्स हम देखेंगे अभी, सिंपल प्रॉब्लम ही रहेंगे लेकिन उसमें एक आध दूसरा प्रॉब्लम इस कंपैरिजन पे रहेंगे तो हमें एक्चुअली क्लियरिटी आ जाएगी। और यहाँ पर एक्चुअली ये जो फॉर्मूलाज है ना, ये फॉर्मूलाज एक्चुअली कौन सा फॉर्मूला कब यूज़ करते हैं ये आपको खाली थोड़ा एक्चुअली ध्यान देना पड़ेगा कि कौन से सिचुएशन पे कौन सा फॉर्मूला हमें यूज़ करने का है। यहाँ पर दो तीन फॉर्मूला दिया हुआ है कंट्रीब्यूशन के, ये भी हमने फॉर्मूला यूज़ किया फर्स्ट प्रॉब्लम में, दूसरा वाला ये भी फॉर्मूला हमने यूज़ किया, लेकिन अलग अलग सिचुएशन पे हमने यूज़ किया। तो कौन से सिचुएशन पे कौन सा कंट्रीब्यूशन का फॉर्मूला यूज़ करने का है ये आपको चूज करने का है, ये आपको ध्यान देने का है, ये आपको समझ के लेने का है। ये देखो पीवी रेशो का हमने अभी एक ही फॉर्मूला यूज किया है, लेकिन दूसरा वाला भी हम फॉर्मूला यूज करेंगे, उसके लिए अलग टाइप का प्रॉब्लम्स रहता है। ओके, तो अलग टाइप के प्रॉब्लम में हम दूसरा वाला फॉर्मूला भी यूज करेंगे, तो हम देखेंगे अभी नेक्स्ट हम प्रॉब्लम देखते हैं। ओके।